नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का कोहली क्लासेज में। हम लोग देख रहे थे BPSC का टेस्ट सीरीज और टेस्ट सीरीज में देखना शुरू किए थे सेक्शन वाइज टेस्ट। तो हम लोग टोटल छः तक कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप लोग नहीं देखे तो पिछले वीडियो में जाके देख सकते हैं जो प्लेलिस्ट में बना हुआ है BPSC test series से। और ये हम लोग किस बुक से ये कर रहे हैं, हम लोग कर रहे हैं arihant पब्लिकेशन से ये कर रहे हैं। काफ़ी अच्छा बुक दिया गया है, इसमें टेस्ट का ये जो सीरीज आया है जो 69 BPSC PT को लेकर है। अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। चलिए शुरू करते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। आज जो सेक्शन टेस्ट में सेवन जो है ये भारत का भूगोल से है। फिर हम लोग देखेंगे सेक्शन टेस्ट नंबर एट भी देख लेंगे इसी वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। पहला क्वेश्चन है इसका, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? तो नवीनतम जो हो जाएगा पर्वत श्रेणी वो हो जाएगा हिमाद्री, जो हिमालय, हिमालय को क्या कहा जाता है, हिमाद्री भी कहा जाता है। तो हिमालय पर्वत श्रेणी जो क्या है, नवीनतम है, नवीनतम। और पुराना पूछा जाए प्राचीनतम तो ये अरावली हो जाएगा, अरावली पर्वत रेंज, अरावली माउंटेन रेंज हो जाएगा सबसे प्राचीनतम। क्वेश्चन नंबर दो देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो सही सुमेलित नहीं है वो है पहला और तीसरा। ये एक मिनट, पहला और तीसरा जो है वो सही सुमेलित नहीं है, दूसरा और चौथा सही है। लो एस बेल्लारी जो कर्नाटक में है और बॉक्साइट कटनी, ये भी सही। कटनी कहाँ है? ये, ये मध्य प्रदेश में है। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखेंगे, यमुना नदी, यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार कीजिए और उन्हें पश्चिम से पूरब की ओर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो पश्चिम से पूरब ऐसे, तो देखिए सबसे पहले जो इसका हो जाएगा चंबल हो जाएगा, ऑप्शन चार में चंबल। फिर आएगा तीन नंबर पर सिंध, तीसरा हो जाएगा सिंध, फिर आएगा बेतवा और फिर आ जाएगा उसके बाद केन नदी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर दो। तो इसके अनुसार क्या हो जाएगा, हाँ, तीसरा जो हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा, थ्री का ऑप्शन नंबर फर्स्ट। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर चार, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत में हिमालय केवल पाँच राज्यों में फैला हुआ है। दूसरा, पश्चिम घाटी जो पश्चिमी घाटी है केवल पाँच राज्यों में फैला हुआ है। तीसरा, पुलिकट झील केवल दो राज्यों में फैली है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से कौन सा सही दिया गया है? तो इसमें जो सही है वो केवल, केवल कौन सा हो जाएगा? केवल पहला और दूसरा, केवल तीसरा सही है, इसका दूसरा, दूसरा भी गलत दिया गया। तो केवल तीसरा है, पुलिकट झील जो है केवल दो राज्यों में फैली है, बाकी ये गलत दिया गया दोनों। क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। भारत में एक ऐसा स्थान है जहां यदि आप समुद्र के किनारे खड़े होकर समुद्र का अवलोकन करें तो आप पाएंगे कि दिन में दो बार समुद्र जल तटीय रेखा से कुछ किलोमीटर पीछे की ओर चला जाता है और फिर तट पर वापस आ जाता है। जब जल पीछे चला जाता है तब आप वास्तव में समुद्र तल पर चल सकते हैं। यह अनूठी घटना कहाँ देखी जाती है? तो जो ये घटना देखा जाता है कहाँ? ये नागापट्टनम में देखा जाता है जो तमिलनाडु में है। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया। भारत में निम्नलिखित में से कौन, भारत में निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में सागौन या टीक एक प्रभावी वृक्ष स्पीसीज, स्पीसीज है? तो भारत में निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में सागौन या सागौन को क्या है टीक कहा जाता है, एक प्रभावी वृक्ष स्पीसीज है। तो कौन सा हो जाएगा? तो इसका जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन में। निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मिजोरम। उपर्युक्त राज्यों में से किसमें उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन पाए जाते हैं? तो किसमें पाए जाते हैं इसमें से? तो पहला और तीसरा में, अरुणाचल प्रदेश एवं मिजोरम में क्या पाया जाता है? उष्णकटिबंधीय आर्द्र सदापर्णी वन। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम। नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है जबकि अधिकांश अन्य प्रायद्वीपीय बड़ी नदियां पूर्व की ओर बहती है, ऐसा क्यों? तो ऑप्शन जो दिया गया फर्स्ट में, यह एक रेखीय विभ्रांश रिफ्ट, हाँ यह एक रेखीय विभ्रांश रिफ्ट घाटी में बहती है, तो यही वजह हो गया। तो इसका जो हो जाएगा केवल हो जाएगा ए हो जाएगा आठ का, तो यही वजह है, बाकी सब कहाँ आता है पूर्व की ओर, जबकि नर्मदा पश्चिम की ओर बह के कहाँ गिर जाती है? वो अरब सागर में गिरती है। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो इसमें से कौन सा है जो सही नहीं है? पहला, महानदी का उद्भव छत्तीसगढ़ के पठार से होता है। महानदी का उद्भव छत्तीसगढ़, एक मिनट, हाँ, महानदी का जो उद्भव होता है छत्तीसगढ़ के पठार से होता है, तो इसका सही है। इसमें सही नहीं है पूछा गया, तो फर्स्ट तो सही है। सेकेंड, गोदावरी नदी का उद्भव महाराष्ट्र में होता है, तो ये भी सही है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट और सेकेंड सही है। तीसरा, कावेरी का उद्भव आंध्र प्रदेश में होता है, ये गलत है, आंध्र प्रदेश नहीं होगा, ये कहाँ से हो जाएगा? ये कर्नाटक हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा? कर्नाटक। तो ये इसमें गलत हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर दस, भारत प्राचीन सुपर महाद्वीप गोंडवाना लैंड का भाग था। वर्तमान समय का भूभाग निम्न भूभाग शामिल था। तो जो वर्तमान समय में अभी जो भूभाग है वो था गोंडवाना, गोंडवाना, जो गोंडवाना लैंड का जो भाग है जहाँ से भारत बना है, गोंडवाना लैंड क्या था वो खिसक के ऊपर आ गया। जो भी, भी वर्तमान में जो भूभाग है वो कौन सा देश में है? तो ये हो जाएगा, कौन सा महाद्वीप हो जाएगा? ये अफ्रीका महाद्वीप होगा या ऑस्ट्रेलिया। तो इसका जो हो जाएगा उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा, ये अफ्रीका हो जाएगा और ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा ये उपयुक्त में से एक से अधिक। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? दस का हो जाएगा डी। अब देखें क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित कीजिए। बांध परियोजना दिया गया और उस किस राज्य से संबंधित है? रिहंद, उकई, हीराकुंड और कोयना। ये हो गया बांध परियोजना और ये किस राज्य से संबंधित है? तो देखिए जो रिहंद का जो हो गया, एक का हो गया रिहंद, पहला का तीसरा उत्तर प्रदेश, उकई, उकई का हो गया चौथा गुजरात से, हीराकुंड आप लोग जानते होंगे हीराकुंड कहाँ है, ये उड़ीसा में हो गया, और कोयना हो गया महाराष्ट्र। तो ऑप्शन नंबर हो गया इसका फर्स्ट हो गया, ग्यारह का जो ऑप्शन नंबर हो गया फर्स्ट। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो सही सुमेलित वो कौन सा नहीं है, इधर बांध दे दिया गया और नदी कौन सा नदी पर है वो दिया गया है। तो पहला देखते हैं सरदार सरोवर, आ, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी, ये सही है। तेलिया बांध ये दिया है कोनार नदी, यही यहाँ पे ये गलत हो गया, तो ऑप्शन नंबर जो बी है आपका गलत हो गया है। ये किस नदी पे है? यह है बराकर नदी पर है, बराकर नदी, बराकर नदी।
बाकी इसमें सब सही है तो ऑप्शन हो गया इसका बी जो हो गया ये गलत हो गया, सही सुमेलित नहीं है। निम्नलिखित नगरों में से कौन राष्ट्रीय राजधानी प्रदेश में अवस्थित है? तो इसमें से कौन सा है? तो इसमें से पलवल हो जाएगा, रोहतक हो जाएगा, करनाल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो हो जाएगा दूसरा, तीसरा और चौथा, ऑप्शन नंबर सी हो गया। भारत के निम्नलिखित राज्यों के उनके वनों के क्षेत्रफल के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अवरोही मतलब हाँ घटते क्रम में, तो घटते क्रम में जो हो जाएगा इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश, फिर उससे कम हो जाएगा छत्तीसगढ़, फिर उड़ीसा और फिर सबसे कम यहाँ हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर बी हो गया इसका सही। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, लौह अयस्क को, लौह अयस्क का सबसे बड़ा भंडार कर्नाटक में है। दूसरा, भारत विश्व में लौह अयस्क का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। और तीसरा, भारत में ओडिशा लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो इनमें से कौन सा कथन सही दिया गया है ये तीनों में से? तो इसका जो आंसर दिया गया है वो वो है पहला और तीसरा। पहला और तीसरा इसका सही है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो गया। अर्थात लौह अयस्क का सबसे बड़ा भंडार कर्नाटक में है, ये सही दिया गया है। और भारत में ओडिशा लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, तो ऑप्शन नंबर ये हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखेंगे हम लोग। भारत के निम्नलिखित राज्यों को जनसंख्या के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो अवरोही क्रम क्या हो गया? घटते क्रम में। एक होता है आरोही क्रम, एक होता है अवरोही क्रम। तो अवरोही क्रम इसमें जो हो जाएगा जनसंख्या के हिसाब से घटते क्रम जहाँ सबसे ज़्यादा क्या हो जाएगा, तो इसके ऑप्शन के अनुसार हो जाएगा महाराष्ट्र, फिर हो जाएगा पश्चिम बंगाल, नहीं ये नहीं होगा, महाराष्ट्र, फिर बिहार, फिर पश्चिम बंगाल, फिर मध्य प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर सोलह का हो जाएगा ए हो जाएगा। सेल तंत्रों में सेल तंत्रों में से डैश भारत के कोयला निश्चयों का प्रमुख स्रोत है। निचयों का प्रमुख स्रोत, स्रोत है सेल तंत्रों में से। तो सेल तंत्रों में इसमें क्या भरा गया ये रिक्त स्थान में, तो यहाँ आ जाएगा गोंडवाना तंत्र। सेल तंत्रों में से गोंडवाना तंत्र भारत के भारत के कोयला निचायों का प्रमुख स्रोत है। तो ऑप्शन नंबर हो गया इसका बी हो गया।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, महाराष्ट्र देश का सबसे बड़ा नगरीकृत राज्य है। दूसरा, मुंबई से अहमदाबाद के बीच देश का सबसे बृहनगर निर्मित हो रहा है। तो बृहनगर निर्मित हो रहा है, बृहद बृहनगर निर्मित हो रहा है। तो तीसरा, महाराष्ट्र के नगर मलिन बस्तियों से भरे और अत्यधिक प्रदूषित है। तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से कौन सा कथन सही दिया गया है? तो इसका दूसरा और जो तीसरा है तो वो सही है। मुंबई से अहमदाबाद के बीच देश का सबसे बृहनगर बृहद नगर का जो निर्माण किया जा रहा है। और तीसरा, महाराष्ट्र के नगर मलिन बस्तियों से भरे और अत्यधिक प्रदूषित है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध ब्लेयर प्रवाल भित्ति मृत हो रही है। क्यों हो रही है? इसका क्या कारण है? इसका कारण है अत्यधिक मत्स्य के कारण, अत्यधिक मत्स्यन के कारण हो रहा है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के निम्नलिखित में से भारत के किस राज्य में जूट की पैदावार के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र स्थित है? तो जूट की पैदावार के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्रफल स्थित किस राज्य में है? तो यह राज्य हो गया पश्चिम बंगाल। और बिहार की बात करें तो जूट में तो पूर्णिया आता है। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो इसमें से कौन सा युग्म है जो सही सुमेलित किया दिया गया है? तो उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। जाम नहीं नहीं सही पूछा है ना, तो इसमें देखिए हल्दिया कहाँ है, ये तो गलत हो गया। पश्चिम बंगाल होता तो सही हो जाता। जामनगर ये गुजरात, पनानगुडी तमिलनाडु, तो इसमें जो सी हो जाएगा सही है, बाकी इसका जो दोनों गलत दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इक्कीस का सी। क्वेश्चन नंबर बाईस देखेंगे हम, ट्वेंटी टू। भारतीय राज्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम तीन बड़े गेहूँ उत्पादक राज्यों की दृष्टि से सही है? तो तीन बड़े गेहूँ उत्पादक राज्यों की दृष्टि से कौन सा सही है इसमें? तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा बी, उत्तर प्रदेश, पंजाब और हरियाणा। निम्नलिखित में से किन नदियों के स्रोत बिंदु लगभग एक ही है? तो ब्रह्मपुत्रा और सिंधु नदी का, सिंधु नदी, सिंधु नदी का ऑप्शन नंबर बी हो गया।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, गांधी सागर बांध परियोजना चंबल नदी पर अवस्थित है। दूसरा, जवाहर सागर परियोजना बेतवा नदी पर अवस्थित है। और राणा प्रताप सागर जो बांध परियोजना है यमुना नदी पर अवस्थित है। तो इसमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो इसमें जो सही हो जाएगा वो केवल पहला दिया गया सही। गांधी सागर बांध परियोजना चंबल नदी पर है, जबकि ज, जो जवाहर जवाहर सागर बांध परियोजना है ये बेतवा पे नहीं है, ये चंबल पे है। और राणा प्रताप सागर बांध परियोजना ये भी चंबल नदी पे है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा फर्स्ट, केवल फर्स्ट सही है, गांधी सागर बांध परियोजना चंबल नदी। तो तीनों है चंबल नदी से संबंधित। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो असत्य पूछा है। पहला, भौमिकीय दृष्टि से प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत का सबसे प्राचीन भाग है। बी, हिमालय विश्व का सबसे नवीन वलित पर्वतों को प्रदर्शित करता है। तीसरा, सी नंबर, भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर निर्माण नदियों की जमाव क्रिया से हुआ है। उपयुक्त में से एक से अधिक, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो सी हो जाएगा। तो ये जो है ये असत्य दिया गया, बाकी ये दोनों सत्य है। तो भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदियों की जमाव से क्या, जमाव क्रिया से हुआ है, ये गलत दिया गया। ऑप्शन नंबर सी गलत है, बाकी ऑप्शन ए और बी सही है। भारत में आप्लावी वन कहाँ पाए जाते हैं? आप्लावी मतलब जो मैनग्रोव, हाँ मैनग्रोव होते हैं, मैनग्रोव, मैनग्रोव वन जानते होंगे आप लोग, जो सुंदरबन में है। तो इसमें हो जाएगा सुंदर, सुंदरबन के डेल्टाई क्षेत्रों में। और गुजरात का रहता तो गुजरात का कुछ भाग है जो कच्छ का भाग है तो वहाँ भी है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस, भारत में कौन से मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुवर, अनुर्वर तथा बंजर होता जा रही है? भारत में कौन से मृदा प्रारूप लोहे का अतिरेक होने के कारण अनुर्वर तथा अनुर्वर तथा बंजर होता जा रहा? तो ये हो जाएगा कौन सा? ये होगा लेटेराइट मृदा। ये मृदा का प्रकार है, सॉइल का, टाइप ऑफ सॉइल्स। भारत में निम्नलिखित में से किस एक वन प्रारूप में सागौन या टीक एक प्रभावी वृक्ष स्पीसीज है? अरे हम लोग छः पे आ गए फिर। ट्वेंटी सेवन बाद ट्वेंटी एट देखना था ना, एक मिनट, ट्वेंटी सेवन, हम्म। निम्नलिखित युग्म में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं किया गया है? तो चंबल परियोजना राजस्थान एवं मध्य प्रदेश ये सही है। ब्यास परियोजना राजस्थान एवं पंजाब ये भी सही है। इंदिरा गांधी नहर परियोजना ये भी राजस्थान एवं पंजाब, तो इसमें से तीनों सही है। तो उपयुक्त में से कोई नहीं इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। भारत की निम्नलिखित जनजातियों में से कौन बहुपतित्व बहुपतित्व प्रथा को मानती है? तो कौन सा जनजाति मानता है इसमें बहु हाँ बहुपतित्व प्रथा को? तो जो इसमें मानता है ये हो जाएगा जौनसारी और टोडा। ये टोडा जनजाति है वो बहुपतित्व प्रथा को मानती है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका सी हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन का option number C. Question number thirty देखेंगे, सेक्शन नंबर सेवन जो हम लोग सेक्शन टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है ये सेक्शन सेवन का। सूची एक को सूची दो को आ, दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला देख इसमें क्या दिया है, अधिकतम नगरीकृत राज्य या प्रदेश, तो कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा तमिलनाडु, ए का हो जाएगा फोर। दूसरा सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला राज्य, तो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला राज्य इसके अनुसार हो जाएगा इसमें कौन सा? महाराष्ट्र। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य तो इसमें हो जाएगा दिल्ली। और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। तो ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा फर्स्ट ए। चलिए अब हम लोग देखेंगे section test number eight. इसमें दिया गया जो क्वेश्चन है वो पर्यावरण एवं परिस्थितिकी तंत्र कौन सा दिया गया है देखते हैं। इसमें भी टोटल थर्टी क्वेश्चन है। निम्नलिखित घटनाओं को उनके प्रारंभ के कालानुक्रम में व्यवस्थित करें और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। पहला दिया वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, ये कब आता है? इसके टाइम पीरियड के अनुसार इसको हम लोग क्वेश्चन को अरेंज करना है। वन्य जीव संरक्षण आता है उन्नीस सौ बहत्तर में। जैव विविधता अधिनियम, जैव विविधता अधिनियम आता है दो हज़ार दो में। प्रोजेक्ट टाइगर उन्नीस सौ तिहत्तर और प्रोजेक्ट हाथी आता है उन्नीस सौ बिरानवे में। तो इसके अनुसार क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसके अनुसार बी हो जाएगा, पहला वन थर्ड फोर और सेकेंड। तो ऑप्शन हो जाएगा इसका क्या हो जाएगा? Option number B.
इकोसिस्टम के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? तो इकोसिस्टम के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? तो इसमें जो दिया गया, उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक होता है या अधिक होते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा संरक्षित क्षेत्र कावेरी बेसिन में स्थित है? तो कौन सा संरक्षित क्षेत्र कावेरी बेसिन में स्थित है? तो ये हो जाएगा पहला, तीसरा और चौथा। नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान, वायनाड वन्यजीव अभ्यारण्य। तो ये तीनों हो जाएगा, फर्स्ट, सेकेंड और फोर। ऑप्शन नंबर इसका जो हो जाएगा वो सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन से ऐसे सर्वाधिक संभावनीय स्थान है जहां कस्तूरी मृग अपने प्राकृतिक आवास में मिल सकते हैं? तो वो कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य और दूसरा हो जाएगा गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका ए, चौथा का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। सूची एक को सूची दो से मिलाएंगे। राष्ट्रीय उद्यान दिया है और राज्य दे दिया है। तो इंद्रावती कहाँ है? इंद्रावती है छत्तीसगढ़ में। मोल्लेम है कहाँ? तो ये है गोवा में। कलेश्वर हो जाएगा हरियाणा और बेत, आ, बेतला हो जाएगा, ये हो जाएगा झारखंड। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा फर्स्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा वैश्विक ताप वृद्धि अर्थात ग्लोबल वार्मिंग का प्रभाव है? तो ग्लोबल वार्मिंग का कौन सा प्रभाव हो जाएगा इसमें से? तो ये हो जाएगा समुद्र जल तल का बढ़ना, हिमानी का पिघलना, बीमारियों का फैलना, प्रवाल भित्ति का विरंजन होना। तो उपयुक्त में से एक से अधिक, तो इसमें से सभी हो जाएगा, उपयुक्त में से एक से अधिक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे। परिस्थितिकी दृष्टिकोण से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच एक अच्छा संपर्क होने के रूप में डैश का महत्व अधिक है। तो किसका महत्व अधिक है? तो यह हो जाएगा सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र, अर्थात परिस्थितिकी पारिस्थितिकी जो इकोसिस्टम जो होता है इसकी दृष्टि से पूर्वी घाटों और पश्चिमी घाटों के बीच एक अच्छा संपर्क होने, होने के रूप में सत्यमंगलम बाघ आरक्षित क्षेत्र का महत्व अधिक है। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सात का ए हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा एक परितंत्र शब्द का सर्वो सर्वोत्कृष्ट वर्णन है? तो सर्वोत्कृष्ट कौन सा वर्णन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं। परितंत्र शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर, अब क्वेश्चन नंबर हम लोग देखेंगे नाइन, अम्ल वर्षा किनके द्वारा होने वाले पर्यावरण प्रदूषण के कारण होती है? तो ये होता है नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर ऑक्साइड के वजह से अम्लीय वर्षा। परितंत्र में खाद्य श्रृंखला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यह हो जाएगा खाद्य श्रृंखला उस क्रम का निर्देशन करती है जिससे जीवों की एक श्रृंखला एक दूसरे के आहार पर पोषित होती है। तो इसका फर्स्ट सही है, तो इसका आंसर भी हो जाएगा केवल फर्स्ट। निम्नलिखित में से कौन से भारत के कुछ भागों में पीने के जल में प्रदूषक के रूप में पाए जाते हैं? तो इसमें से कौन कौन पाया जाता है? इसमें हो जाएगा आर्सेनिक हो जाएगा, फिर जो हो जाएगा आर्सेनिक के बाद और क्या पाया जाता है, ये हो जाएगा फ्लोराइड हो जाएगा और यूरेनियम, यूरेनियम भी कहीं कहीं मिलता है पानी में। तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका सी हो जाएगा, एलेवन का सी। निम्नलिखित पर विचार कीजिए। पहला, तारा कछुआ, मॉनिटर छिपकली, बामन सुअर, स्पाइगर वानर। उपयुक्त में से कौन से भारत में प्राकृतिक रूप में पाए जाते हैं? तो इनमें कौन सा जो भारत में प्राकृतिक रूप में पाया जाता है? तो फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, तारा कछुआ, मॉनिटर छिपकली और बामर सुअर, ये तीनों पाया जाता है प्राकृतिक रूप से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित क्षेत्रों पर विचार कीजिए। पहला, पूर्वी हिमालय, पूर्वी भूमध्य सागरीय, उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया। उपयुक्त में से कौन से जैव विविधता का या के हॉटस्पॉट हैं? तो कौन सा है? तो केवल फर्स्ट, पूर्वी हिमालय। निम्नलिखित परिस्थिति वर्गीकरण पर विचार कीजिए। पहला, टेगा, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय सदापर्णी और टुंड्रा। तो उपयुक्त परिस्थिति वर्गीकरण के धवलता परिणाम को अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो अवरोही क्रम में जो व्यवस्थित हो जाएगा ये हो जाएगा पहला टुंड्रा, फिर हो जाएगा टेगा, उष्णकटिबंधीय सदा सदापर्णी और उष्णकटिबंधीय पर्णपाती। तो ऑप्शन नंबर हो गया फर्स्ट।
पर्यावरणीय अपकर्ष, पर्यावरणीय अपकर्ष से अभिप्रिय है, क्या है अभिप्रिय है, सॉरी अभिप्राय है, अभिप्राय, पर्यावरणीय अवकर्ष से क्या अभिप्राय है? तो इससे जो अभिप्राय है वो हो जाएगा पर्यावरण गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण, दूसरा मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना और पारिस्थितिकी विभिन्नता के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकीय असंतुलन। तो इसमें से जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी हो जाएगा, एक से अधिक हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। साइलेंट वैली राष्ट्रीय उद्यान नल्ला मलाई का हिस्सा है। दूसरा, साइलेंट वैली के निकट पत्थर का काकाडू जल विद्युत परियोजना है। और तीसरा, कुंती नदी साइलेंट वैली के वनों से निकलती है। और साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? ये केरल में है। तो इसमें से हो जाएगा, इसमें से कौन सा सही हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी, अर्थात दूसरा और जो तीसरा है ये सही दिया गया है, पहला गलत है। कार्बन डाइऑक्साइड के मानवोद मानवोद्भावी उत्सर्जनों के कारण आसन्न भूमंडलीय तापन के न्यूनीकरण के संदर्भ में कार्बन प्रच्छदन हेतु निम्नलिखित में से कौन सा संभावित स्थान हो सकते हैं? तो पहला है ऑप्शन जो दिया गया है परित्यक्त परित्यक्त एवं गैर लाभकारी कोयला संत संस्तर संस्तर हो जाएगा। और दूसरा होगा निःशेष तेल एवं गैस भंडारण, भूमिगत गंभीर लवणीय शैल समूह। तो इसमें से कौन सा हो जाएगा संभावित स्थान? तो ये संभावित स्थान हो जाएगा तीनों हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसका जो हो जाएगा सत्रह का ये बी होगा। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम 1972 के अनुसार किसी व्यक्ति द्वारा विधि द्वारा किए गए कतिपय उपबंधों के अधीन होने के सिवाय निम्नलिखित में से कौन से जंतु का शिकार नहीं किया जा सकता है? तो वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम के अनुसार इसमें से कौन सा, किसका जो शिकार नहीं किया जा सकता है? पहला यह जो पहला दिया हुआ है घड़ियाल, दूसरा भारतीय जंगली गधा, तीसरा है जंगली भैंस। तो इनमें से कौन कौन सा हो जाएगा? तो इसका जो हो जाएगा पहला, दूसरा और तीसरा तीनों हो जाएगा, इसका शिकार नहीं किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर बी बी हो जाएगा। गाडगिल समिति रिपोर्ट और कस्तूरी रंगन कस्तूरी रंगन समिति रिपोर्ट का संबंध किस क्षेत्र से है? तो किस क्षेत्र से है? यह पश्चिमी घाटों के संरक्षण से।
Question number twenty, green house gas protocol क्या है? ग्रीन हाउस गैस प्रोटोकॉल क्या है? तो यह है सर, यह सरकार एवं व्यवसाय को नेतृत्व प्रदान करने के लिए प्रबंध हेतु अंतर्राष्ट्रीय लेखाकरण साधन है। तो ऑप्शन नंबर उसका हो जाएगा ए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन को वर्ष 2015 में आरंभ किया गया। दूसरा, इसका मुख्यालय गुरुग्राम हरियाणा में है। वर्तमान में इसके 123 हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ता हैं, हस्ताक्षरकर्ता सदस्य देश है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें से कौन सा सही है? तो इसका तीनों सही दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी हो गया। और निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। पहला, एनेक्स वन देश। दूसरा, certified emissions reduction clean development mechanism. तो उपयुक्त में से क्या सही है? इधर दे दिया कार्टोजेना प्रोटोकॉल संबंधित है, इसे किससे संबंधित प्रोटोकॉल दे दिया गया है? क्योटो प्रोटोकॉल। तो इसमें से जो सही सुमेलित है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केवल तीसरा सही है। क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म अर्थात क्योटो प्रोटोकॉल से ये संबंधित है, बाकी ये दोनों गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? तो वह क्या है? तो वो है पारिस्थितिकी कर्मता। परितंत्र उत्पादकता के संदर्भ में समुद्री उत्प्रवाह क्षेत्र इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये निम्नलिखित माध्यम या माध्यमों से माध्यमों से समुद्री उत्पादकता बढ़ाते हैं। पहला, अपघटक सूक्ष्मजीवियों को सतह पर लाकर। दूसरा, पोषकों को सतह पर लाकर। तीसरा है अधस्थलीय जीवों की सतह पर लाकर। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, अर्थात दूसरा और तीसरा सही है। पोषकों को सतह पर लाकर, अधस्थलीय स्थलीय जीवों को सतह पर लाकर।
हिमालय पर्वत प्रदेश जैव विविधता की दृष्टि से अत्यंत समृद्ध समृद्ध है। इस सम, समृद्धि के इस समृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन से कारण सबसे उपयुक्त है? तो कौन से कारण सबसे ज़्यादा उपयुक्त है? तो इसका जो मेन कारण है वो है यह विभिन्न जैव भौगोलिक क्षेत्रों का संगम है। ऑप्शन नंबर बी हो गया। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, टेक्सस वृक्ष हिमालय में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। दूसरा, टेक्सस वृक्ष रेड डाटा बुक में सूचीबद्ध है, जो रेड लिस्ट होता है। आगे देखेंगे, टेक्सस वृक्ष टेक्सॉल नामक औषधि प्राप्त की जाती है जो पार्क पार्किंसन रोग के विरुद्ध प्रभावी है। अर्थात पार्किंसन रोग में ये क्या करता है, ये काम करता है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें जो सही हो जाएगा वो केवल हो जाएगा पहला और दूसरा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में कौन सा टॉप स्लिप, निम्न में से कौन टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है? जो टॉप स्लिप के नाम से जाना जाता है वो जाना जाता है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन नंबर सी हो गया। ट्वेंटी एट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में निर्वाणीकरण का प्रभाव नहीं है? तो निर्वाणीकरण का प्रभाव नहीं है भारत में कौन सा? तो ये है नगरीकरण में वृद्धि। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा जैव उपचार, कौन सा जैव उपचार का सबसे अच्छा वर्णन है? तो सबसे अच्छा जो वर्णन है जैव उपचार का वो है यह एक प्रक्रिया है जो दूषित पदार्थों के उपचार के लिए सूक्ष्म जीवों का उपयोग करती है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी प्रदूषण का स्रोत है? तो निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी प्रदूषण का स्रोत है? तो वो है कौन सा? चिकित्सा उपकरण और इसमें तो सभी हो जाएगा। परमाणु रिएक्टर से भी होगा, मृदा तलछट से भी होता है, मैग्मा से भी होगा। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, तो इसमें से सभी जो है वो रेडियोधर्मी प्रदूषण का स्रोत है। तो ऑप्शन हो गया बी थर्टी का। तो हम लोग कंप्लीट कर लिए सेक्शन टेस्ट नंबर एट भी। तो आज हम लोग देखें सेक्शन टेस्ट सेवन और एट। चलिए हम लोग कोशिश करेंगे जल्द से जल्द इस सेक्शन टेस्ट को कंप्लीट करें और जो प्रैक्टिस सेट है BPSC का उसे शुरू करेंगे। ठीक है दोस्तों, अब वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप लोग ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो, वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।